हेलो नमस्कार जहन दोस्तों तयार हो जए एरपोर्स की एक और बड़िया वेकेंशी के लिए जीहां साहबन जो भी इंतजार कर रहे थे कि एरपोर्स केंटिन भरती का हमको फोम बरके दे दीजिए सर तो दोस्तों आज का इस वीडियो के अंतरगत में आपको फोम केसे बरना है एकदम बड़िया तरीके से बताने वाला हूँ जी हाँ दोस्तों एरपोर्स केंटिन का जोड़ा नुए नोटिपिकेशन आया था उसके अंतरगत सपाय वाला हेलपर और कलर की वेकेंशीयां जारी कर दी गई है तो टेंथ पास केंडिडेट है वो भी इसमें आविदन क कर सकते हैं आपका कोई भी एक्जाम नहीं होगा साथ साथ ओल और इंडिया कंडिडेट इसमें एपलाई कर पाएंगे यह इजी गोवर्मेंट जोग इसलिए हैं क्योंकि दोस्तों इसके अंतरगत कॉंपेटिशन लेवल बिल्कुल कम रहता है इसलिए में दोस्तों आपके क्केंडिडेटों कमेंट किये थे हमारे पिछले वीडियो में की सर इसका एक डीटेल सी वीडियो बनाईए कि किस प्रकार आयुदन कर रहा था तो दोस्तों हमारे लिए आप बहो जयादा इंपोर्टेंट है तो आपका यह वीडियो उन केंड़लेट के लिए समरपन है जि रहेगी तो दोस्तों हेलपर की जोब है बिलिंग कलर की जोब है सके लाख अकाउंट कलर की जोब और सपाई वेलित की जोब रहने वाली है ध्युक्षाइजमेंट नमबर है दोस्तों दिल्ली चले जाएगा एक्जाम आपका नहीं होगा डायरेक्ट इंटर्यू होगा तो इंटर्यू की डेट आपको पता चल जाएगी एप्लिकेशन फीस की बात की जाए तो कोई भी एप्लिकेशन फीस आप से नहीं ली जाएगी चाहे आप किसी भी केटिग्री से बिलोंग करते हो तो बिना किसी फॉर्म दोस्तों आपको अगर फिली में आपको एप्लिकेशन फॉर्म मिल रहा है बरने के लिए तो आप जुरूर इसमें अब उधिन आपको कहां से मिलेगा ओ भी आपको मैं बता दूंगा कि आपको फोर्म प्री और कोस्त कहां मिलेगा बात करें आपका सेलेक्शन प्रोसेस की सादार पर रहेगा तो दोस्तों आपका सफेलेक्शन प्रोसेस रिटिटन एग्साम ने сильно नहीं होगा इंट किया मांगा जाएगा और qualification की भी चर्चा कर लेंगे तो दोस्तों जो भी candidate form बढ़ना चाहते हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि आपको form offline form बरके बेजना होगा offline form हमारे वार्सप गुरू में आपको मिल जाएगा बिना किसी सुल्क के यानि बिल्कुल free of cost आपको मैं प्रोवाइड कर दूँगा इसके अलावा दोस्तों आपको document की फोटोकोपी जो भेजनी है वो देख लीजिगा तो आपके educational certificates यानि 10th 12th जो भी आपके पास mark seat वो आपको भेजनी है जनम परमान पत्तर के लिए 10th की mark seat आपको भेजनी है इसके लाव मुल निवास जाती परमान पत्तर की फोटोकोपी आपको लगानी है अधार काड या water काड की फोटोकोपी आपको लगानी है अगर आपको कोई भी experience है आज तक तो वो आप भेज सकते हैं और एक अत्रिक passport size की फोटो भी आपको साथ में बेजनी है ताकि जब आ आपका admit card बनेगा तो उसके उपर आपका ये फोटो लगा दिये जाएगा आपको दोस्तो लिफापा किस परकार बनना है वो भी बताऊंगा आविदन किस परकार करना है वो भी आपको मैं बताने वाला हूं बात कर लेते हैं दोस्तो आपको salary और दोस्तो योग्यता क्या-क पास आपकी होनी चाहिए billing color की post के लिए आपको 5500-18000 रुपे मिलेंगे बार ये पास होना चाहिए आपको और हिंदी और अंग्रेजी में 25 या 30 की speed आपकी typing में होनी चाहिए बात करें लेखा साय के लिए इसके लिए भी 18000 रुपे मिलेंगे और become और computer का ग्यान आपको होन चाहिए सपाई वाले की post के लिए 10,000 रुपे मिलेंगे और पांची पास आपका होना जरूरी है इसके लिए आपको दोस्तों लाश्ट डेट है 10 जून उससे पहले फहले form को बेजना होगा form किस परकार का बढ़ना है वो देख लीजिए दोस्तों इजी तरीके से हैं एक ही पेज आपको भरके बेजना है तो application form में आपको लिखा हुआ अल्रेडी मिलेगा सबसे पहले आपको फोटो पेस्ट करना है और उसके अला दोस्तों बात कर रहे हैं इसके अंतरकर दो एप्लिकेशन फोर्ड़ पोस्त है अगर आप helper के लिए form बनना चाहते हैं तो helper लिख दीजिगा केटिगरी आपकी लिखनी है यानि OBC कौन्सी केटिगरी में आप form apply करना चाहते हैं उसके बाद में आपको name in full block letter के अंतरकर बनना आपका नाम में बोलना चाहूंगा कि आप पूरा form भी दोस्तों block letter के अंतरकर बरेज़ा की दोस्तों अगले वाले पर impression थोड़ा अलग जम आपकी दूसर एज कितनी हो जाएगी closing date के अनुसार यानि 11 जून तक आपकी एज कितनी हो जाएगी वह एज काउंट करके आपको लिखना है जिस प्रकार मैंने लिख रखाए जैसे 23 year 6 months 23 days इसके आपका marital status single हो या marital उसकी जान कर देनी है nationality में आपको इंडियन कर देना ह साथ साथ religion भी इसमें लिखना है और अग्या आपकी category लिखनी है उसके बाद में education qualification की बात करें तो इसमें अगर आपने graduation 10 त 12 जो भी कर रखाया उसकी जानकरी आपको देनी है उसके बाद में आपको दसवे number column में communication का address लिखना है pin code लिखना है उसके बाद में postal address भी आपको pin code से लिखना होगा उसके बाद में 12 number column के अंतरकत आपको खुदगा mobile number और email address लालना है लास्ट के अंतरकत आपको place डाल देना है जहां से आप home apply कर रहे हो date डाल देना है जिस date को आप बेज रहे हो उसके बाद में signature of applicant में आपका signature कर देना है ये काम हो गया है यापका एक का लास्ट में बच गये आपको लिफापा बरके बेजना होगा तो दोस्तों लिफापे के अंतरकत आपको सबसे पहले एक प्लेन लिफापा लेन है उसके पर आपको लिखना है application for the post of helper billing collect जो भी आप home बना चाहत तो उसका नाम और category आपकी लिख देनी है उसके बाद में 2 में from लगा कि आपको खुद का address लिखना है जी हां वही address लिखना है जहां से आप दोस्तों बेज रहे हैं पूरा address लिख दीजिगा वित mobile number भी आपको लिख देना है ताकि आपको कोई प्रेशाई या कोई कुछ दिक्कत होगे तो कोवल आपको कर लेंगे इस परकार के दोस दोस्तों टिप्स यह है कि आप स्पीड पोश्ट के मादेम से बेजी ताकि आप order को ट्रेक भी कर पाऊगे कि कहां तक आपका पहुंच गया है उसके बाद में दोस्तों आपका पहुंच जाएगा और कुस दिनों बाद में आपका दोस्तों लगब 15-30 दिन तक आपका को ल लिंक है और वह आप से डारेक्ट आप हमारे वार्टस ग्रूप में जुड़ जीए और हमें मेसेज करी आपको फोर्म मिल जाएगा इसके अलाव अगर आपने दोस्तों टोल पला जा कंपनी वाली जो वेकेंसी उसमें आविदन नहीं किया तो उसका भी जरूर कर दीजिए आप मुंबई के लिए आपकी जो लोकेशन रहेगी यह प्राइवेट कंपनी के अंतरगरत वेकेंसी जो भी दोस्तों एमर्जेंसी वेकेंसी चाहिए वह इसके अंतरगरत फूला वीडियो चेक करके आविदन कर सकता है यह वेकेंसी एनसी गौर्रमेंट डोट इन के वेव पर आईवी है